नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 22 दिसंबर 2024 को होना प्रस्तावित है और ये री EXAM की डेट पहले ही आ चुकी थी, जिसके बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में स्ट्रेटजी पर बहुत विस्तार से चर्चा की थी और उसी वीडियो में मैंने आप लोगों से बताया था कि हमारा जो फाउंडेशन बैच है, जो हमारा कोर्स है, वीडियो कोर्स, उसकी जो लास्ट डेट है वो 14 जून रखी गई है और आज उसका अंतिम दिन है। परसों से बहुत ज़्यादा इंक्वायरीज़ आ रही हैं, बहुत ज़्यादा लोगों में जिज्ञासाएं हैं। हालांकि लास्ट वीडियो में मैंने उसके बारे में आपको सब कुछ बहुत डिटेल में बताने का प्रयास किया था, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो आप जानना चाहते हैं तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम जो है आपको वो सारी डिटेलिंग बताने वाले हैं। पाँच मिनट में लगभग सारी डिटेलिंग आपको पता चल जाएगी, क्योंकि जो लोग एडमिशन लेना चाहते हैं वो ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये एक वीडियो लेक्चर प्रोग्राम है और इसमें आपको प्री का कोर्स अलग, मेंस का कोर्स अलग और प्री प्लस मेंस, जिसको हम फाउंडेशन बैच कहते हैं, जो हमारा सबसे पॉपुलर कोर्स है, वो अलग, यानी तीनों के अलग-अलग एडमिशन लिए जा सकते हैं। लेकिन जो हमारी रिकमेंडेशन होती है वो यही होती है कि आपको प्री कम मेंस यानी कि फाउंडेशन बैच ही लेना चाहिए। अब वो ऐसा क्यों हम कहते हैं, क्योंकि प्री और मेंस की एक साथ तैयारी करना ही जो है सबसे समझदारी भरी बात है। और अगर आप अलग-अलग जो है कोर्स लेंगे या अभी ये सोच रहे हो कि पहले हम प्रीलिम्स का कोर्स ले लें, बाद में जो है जब प्रीलिम्स दे लेंगे उसके बाद मेंस का कोर्स ले लें, तो निश्चित रूप से जो है आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन ऐसा बहुत ज़्यादा अच्छा माना नहीं जाएगा। इसलिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि प्री और मेंस की तैयारी एक साथ करें। अभी भी आपके पास छः महीने से कुछ ज़्यादा का समय है, तो छः महीना पर्याप्त होता है। अगर अभी भी आप तीन महीने तक प्री और मेंस को एक साथ लेके चलते हैं और उसके बाद जो है केवल प्री की तैयारी करते हैं, तब भी आपका पूरा Syllabus आराम से कंप्लीट हो जाएगा। दूसरी चीज़ जो है, जो ये वीडियो लेक्चर प्रोग्राम है, ये हमारे एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको प्राप्त होता है। हमारे एंड्रॉयड ऐप का नाम dicode exam है और ये आईओएस यानी आईफोन जैसी डिवाइसेज पे नहीं रन करता है, केवल और केवल विंडोज़, सॉरी, विंडोज़ के जो ब्राउज़र हैं उन पर चल सकता है, यानी वेबसाइट के माध्यम से, जो हमारी वेबसाइट है W W W dot decode exam dot com पर आप जो है लैपटॉप पर देख सकते हैं और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन कोई भी हो, उस पर आप जो है हमारा dicode exam का ऐप डाउनलोड करके उसमें देख सकते हैं। तो ये वीडियो लेक्चर प्रोग्राम में है क्या, जितने भी सामान्य अध्ययन हिंदी के टॉपिक्स हैं, जितने भी उनके चैप्टर्स हैं, और सभी महत्वपूर्ण चैप्टर्स को बहुत अच्छी तरह से वीडियो के फॉर्मेट में आपको दिया गया है। उनके साथ जो है आपको PDF फॉर्मेट में नोट्स दिए गए हैं, जिससे आप वीडियोस को देखिए। अगर आप दो से तीन बार एक एक लेक्चर को देख लेते हैं और साथ में आप उसके साथ जो नोट्स आपको दिया गया है वो पढ़ लेते हैं, और अगर आपको लगता है कि कुछ भूलने वाली चीज़ें हैं तो उसको आप अपना थोड़ा सा जो है शॉर्ट नोट में जो है केवल रिवीजन पॉइंट्स आप अगर नोट करते चलते हैं तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। क्योंकि होता क्या है, सामान्य अध्ययन की जब हम बात करते हैं तो उसमें मोटे-मोटे आठ विषय हैं, और अगर हम उन आठों विषयों को की अलग-अलग किताबें लें तो एक किताब से काम भी नहीं चलेगा। कम से कम एक विषय में आपको एक से दो किताबें लेनी पड़ेंगी, तभी आप उसका जो है समग्र तरीके से अध्ययन कर पाएंगे। तो जो कोर्स है, यानी जो वीडियो लेक्चर प्रोग्राम हमारा फाउंडेशन बैच है, उसमें हमारा यही प्रयास रहा है कि आपको कोई भी किताब बाहर से ना लेनी पड़े। बाहर से किताब नहीं लेनी पड़ेगी, केवल और केवल आपको Video Lectures देखने हैं। PDF जो आपको नोट्स की दी है उसको कर सकते हैं, आप PDF को प्रिंट भी करा सकते हैं। और Video Lectures की खासियत ये है कि हमारे ऐप में ये सुविधा है कि आप उसको ऑफलाइन उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप मल्टीपल टाइम्स, आप चाहें तो हज़ार बार जो है उसको बार-बार देख सकते हैं और आपका डेटा जो है, यानी जो आपका इंटरनेट कनेक्शन की उसमें रिक्वायरमेंट उस समय नहीं रहती है। केवल जब वीडियो स्टार्ट होता है उस समय तीन चार सेकंड तक वीडियो उसकी रिक्वायरमेंट होती है, उसके बाद वो ऑफलाइन मोड में चलता रहता है। तो ये उसकी कुछ विशेषताएं हो गई। दूसरी चीज़ ये है कि जो आपको Video Lectures दिए गए हैं वो बहुत ही संतुलित हैं, ना वो बहुत ज़्यादा डिटेल्ड में दिए गए हैं, मतलब अनावश्यक उसमें डिटेलिंग नहीं की गई है, ना उनको बहुत ज़्यादा शॉर्ट करने का प्रयास किया गया है। कुल मिलाकर प्रयास ये है कि जो आप टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं उसको रिप्लेस कर दिया जाए, क्योंकि टेक्स्ट बुक पढ़ना, उसमें से इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को ढूंढना, फिर उनकी मार्किंग करना, उनसे नोट्स बनाना, ये अपने आप में एक लंबी प्रक्रिया है। और ये होती तो सही प्रक्रिया है, लेकिन इसके लिए आपको चाहिए साल से डेढ़ साल, दो साल का समय, तब आप जो है सारे सब्जेक्ट्स को अच्छे से स्वयं के आधार पर पढ़ पाएंगे। लेकिन एक मेंटोर का, एक टीचर का और एक संस्थान जो शैक्षणिक संस्थान, उसका यही दायित्व होता है कि अपने विद्यार्थियों को वो ऐसा कंटेंट दे सके कि जिससे विद्यार्थियों को कंटेंट छांटने वाली समस्या ना आए कि हमको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो इन सब चीज़ों से जो है आपको बिल्कुल फ्रीडम मिलेगी जब आप कोर्स ले लेंगे और कोर्स को जो है पढ़ने से आप में एक अलग तरह का कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर जो हमारा कंटेंट है वो एनसीईआरटी बेस्ड है, प्लस जो और भी स्टैंडर्ड Books का नाम आपके सामने बारंबार लिया जाता है, तो उन सभी Books को कंसल्ट करके, एनसीईआरटी को कंसल्ट करके Video Lectures बनाए गए हैं, Notes बनाए गए हैं और साथ में आपको मिलती है Test Series। Test Series जो है उसमें लगभग अड़तालीस उनचास टेस्ट हैं जो सेगमेंट वाइज भी हैं, यानी एक एक विषय के दो दो तीन तीन अलग अलग जो है टॉपिक वाइज टेस्ट भी हैं, साथ में फुल टेस्ट भी है, करंट अफेयर्स के भी टेस्ट हैं। और चूँकि EXAM बार बार टलता रहा है, आगे बढ़ती रही है डेट, तो हम अपना करंट अफेयर्स जो है लगातार अपडेट करते रहते हैं। इसके अलावा कहीं पर भी ऐसा लगता है कि डेटा नया आ गया है, डेटा के अपडेशन की ज़रूरत है, खासकर करंट अफेयर्स वाले सेक्शन में, तो उसको भी हम लोगों के द्वारा लगातार अपडेट किया जाता है। एडमिशन लेने के बाद आपको एक टेलीग्राम ग्रुप में जोड़ लिया जाता है और उसमें जो है हफ्ते में तीन दिन लगातार टेस्ट होते हैं। पहले भी उसमें हज़ारों टेस्ट हो चुके हैं, तो जो लोग अब जुड़ेंगे, क्योंकि ये प्रोग्राम जो है लगभग एक साल से ऊपर समय से, डेढ़ साल से चल रहा है, तो ऐसी स्थिति में वो सारे टेस्ट भी आपके लिए अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं कि आप अभी ज्वाइन कर रहे हैं तो पुराना जो लाभ था वो आपको नहीं मिलेगा। उस टेस्ट की सॉल्ड अनसॉल्ड पीडीएफ आपको गूगल ड्राइव के माध्यम से उपलब्ध करा दी जाती है और उसमें बहुत ही स्तरीय टेस्ट हैं, सारे टॉपिक में जो है बिल्कुल माइन्यूटली हर टॉपिक को कवर करते हुए। तो अगर आप जुड़ते हैं तो सबसे सही तरीका ये है कि पहले आप Video लेक्चर देखिए किसी टॉपिक का, उसके Notes पढ़िए और उस पर आधारित जो हमारा जो टेस्ट दिया गया है उसको लगाइए और इसको आप जो है दो से तीन बार रिवाइज़ करिए, आपकी पूरी तैयारी जो है बेहतरीन तरीके से हो जाएगी। आप जानते हैं 2016 का जो है जो फाइनल रिजल्ट आया और साथ में 2021 का, तो हमारे 50 प्लस से अधिक सिलेक्शन अब तक जो है हो चुके हैं। और मुझे बहुत ही खुशी है इस बात को बताते हुए कि हमने इसी बेसिक कोर्स को जो है वहाँ भी दिया था और उस पर निरंतर हम सुधार करते रहते हैं, उसमें संशोधन करते रहते हैं, जो इम्प्रूवमेंट आप लोग के द्वारा सुझाव भी दिया जाता है और जो हमें लगता है जैसे अब ट्रेंड बदला है तो ट्रेंड बदला है तो ट्रेंड के हिसाब से जो है हम अपने अपने Video Lectures को अपग्रेड किया है, अपनी Test Series को अपग्रेड अपग्रेड किया है, अपने कंटेंट को अपग्रेड किया है। तो इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि यही कंटेंट पढ़कर जो है बहुत सारे जो है लोगों ने सिलेक्शन लिया है और भले ही उनका फाइनल सिलेक्शन ना हुआ, पचास से अधिक फाइनल सिलेक्शन भी हुआ है, लेकिन प्री तो बहुत लोगों ने, मतलब प्री निकालने वालों की संख्या तो हज़ारों में है, उनकी गिनती करना जो है आसान नहीं है।
तो ये प्रोग्राम जो है आज लास्ट डेट इसकी है, जैसा कि हमने पहले भी निर्धारित किया था, लगभग 10 दिन का आपको समय दिया गया था और काफ़ी सारे लोग इसमें जुड़ चुके हैं। जो लोग इस इंतज़ार में थे कि उनकी क्वेरीज़ को हम एड्रेस कर दें, उनकी सवालों के जवाब दे दें, क्योंकि WhatsApp पे वो अपनी क्वेरीज भेजते हैं तो WhatsApp पे लिख कर जो है किसी को पूरी चीज़ के बारे में बताना जो है इतना आसान नहीं रहता है। तो उसकी के लिए जो है मैं आपको आज जो है सारी चीज़ों को डिटेल में बता रहा हूँ कि और इसमें जो है जो मेंस का प्रोग्राम है उसमें क्या है, मेंस के प्रोग्राम में मेंस के जितने भी सेगमेंट हैं, चाहे वो एस्से हो, अपठित गद्यांश हो, पत्र लेखन हो, प्रशासनिक शब्दावली हो, कंप्यूटर हो, मुहावरे लोकोक्तियाँ हो, सभी का अलग-अलग Video Lectures है। अब मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, मेंस के प्रोग्राम में जो है Video Lectures नहीं देते हैं, वो ज़्यादातर जो है केवल डायरेक्ट प्रैक्टिस और कॉपी चेकिंग पर फोकस करते हैं। तो वो तो हम भी कर रहे हैं, लेकिन हमने आपको Video Lectures दिया है। गद्यांश का संक्षेपण कैसे करना है, उसका जो है सारांश कैसे लिखना है, रेखांकित अंशों की व्याख्या कैसे करनी है, जब तक आपको प्रैक्टिकली कोई टीचर वीडियो के माध्यम से आपको नहीं दिखाएगा, बारीकियों को नहीं बताएगा, या पत्रलेखन में अगर आप शासनादेश का प्रारूप बता रहे हैं तो कहाँ पर कॉमा लगना है, कहाँ पर फुल स्टॉप लगना है, अलाइनमेंट कैसा होना चाहिए, कहाँ ब्रैकेट में नाम लिखा जाता है, हस्ताक्षर के लिए क्या होता है, कहाँ भवदीय लिखना है, कहाँ आज्ञा से लिखना है, पदक्रम क्या होता है, हायरार्की क्या होता है, किन दशाओं में जो है उसकी प्रतिलिपि की जाती है, पृष्ठांकन संख्या क्या होता है। तो ये सब बहुत सारी जो है तकनीकी उसमें विशेषताएं हैं जिनको अगर आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके नहीं दिया जाएगा तो आप उसमें बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे। तो हमारा जो उद्देश्य है इस कोर्स का, इसीलिए हमने इसको Video Lectures के माध्यम से लाए हैं कि आप पहले Video Lectures देखिए, सभी में होमवर्क दिया गया है, पहले होमवर्क को करिए और हमारा एक WhatsApp नंबर आपको दे दिया जाता है, उस, उसके माध्यम से आप हमसे लगातार जुड़े रहते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी होती है, आपने मान लीजिए पत्रलेखन का अभ्यास किया तो आप पत्रलेखन की पीडीएफ बना के उस नंबर, उस नंबर पर भेज देते हैं, आपको कॉपी चेक करके आपको रिप्लाई कर दिया जाता है। आपने एस्से लिखे, हमारे कोर्स में 80 से ऊपर एस्से अभी दिए हुए हैं और जैसे जैसे एग्ज़ाम की डेट आगे आती करीब आती जाएगी, हम जो है उस पर और अपना जो है जो उस समय का साम-, सामायिक एस्से होगा, जो उस समय के लिए रिलेवेंट टॉपिक्स होंगे, उनको फिर से ऐड करेंगे। एस्से तक को जो है हमने करीब 20 से 25 टॉपिक्स को जो है सैम्पलिंग के लिए कि आदर्श निबंध कैसे लिखा जाए और किस टॉप उस टॉपिक को बाकायदा एक्सप्लेन करते हुए कि उसकी व्याख्या कैसी लिखी जाए, सॉरी उसकी प्रस्तावना कैसे लिखी जाए, उसका मुख्य भाग कैसे लिखा जाए, उसका कंक्लूज़न कैसे किया जाए, तो ये सब भी हम लोगों ने बहुत डिटेल में वहाँ पर कराया है।
और उसके बाद जब आप वीडियो को देख लेते हैं, समझ जाते हैं कि निबंध कैसे लिखा जाता है, उसकी रूपरेखा कैसे तैयार की जाती है, कैसे कंटेंट उसमें लाया जाता है, तो जो बाकी अभ्यास के लिए आपको दिए गए हैं वो आप करते हैं और उसके बाद कॉपी आपकी चेक होती है। पूरा आपको डिटेल में बताया जाता है कि क्या कमियां हैं, आपका मूल्यांकन किया जाता है, यानी 40 में आपको इस एस्से पे कितने नंबर मिल सकते हैं ये भी आपको बताया जाता है। और उसके बाद जो है जब प्री का EXAM हो जाता है तो मेंस के लिए एक डेडिकेटेड जो है टेलीग्राम चैनल के माध्यम से डे बाय डे के टारगेट्स के हिसाब से प्रैक्टिस कराई जाती है। तो मित्रों, ये जो है पूरा एक ऐसा जो है प्रोग्राम है जहाँ पर हो सकता है कि आपको ये फील हो कि हम ऑनलाइन जुड़ रहे हैं, लेकिन ये ऑनलाइन एक्चुअल में नहीं है। हम ऑनलाइन में भी आपकी केयर जो है इस प्रकार से करते हैं, आपका ध्यान इस प्रकार से रखते हैं कि आपको ऑफलाइन वाला ही फील हो, आप हमसे लगातार जुड़े रहते हैं। मैक्सिमम कोर्सेज क्या होते हैं, वो एक तरफा होते हैं। उन्होंने आपको लॉगिन दे दिया, आपने चाहे वो Video Lectures ही प्रोग्राम हो, आप जो है उसमें लेक्चर्स देख रहे हैं, नोट्स पढ़ रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके मन में कोई शंका है, कोई क्वेरी है, तो उसका कैसे समाधान होगा इसके बारे में कोई भी मैकेनिज़्म जो है नहीं प्रोवाइड किया जाता है। तो हमने अपने कोर्स को बहुत ही इंटरैक्टिव बनाते हुए इसमें ये व्यवस्था दी है कि आप शिक्षक से अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। इसके अलावा ये भी होता है ना कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई ही सबसे मुख्य विषय नहीं है। आपके साथ एक समस्या ये भी आती है कि आप हतोत्साहित होते हैं, बीच-बीच में आपका मनोबल टूटता है, आपको कहीं-कहीं निराशा होती है, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स भी आती हैं जिनको लेके आप सोचते हैं कि काश कोई जो है हमसे इसके बारे में अच्छे से डिस्कशन कर सकता जो है, या हमारे टीचर्स से हम ये बात कह पाते कि इन परिस्थितियों में हम कैसे पढ़ें, कैसे तैयारी करें। तो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो जानते हैं कि हम अगर आप एक मैसेज भी करते हैं WhatsApp पर तो हम जितनी जल्दी हो सकता है उसके बारे में आपसे पूरी चर्चा करते हैं, चाहे वो पर्सनल समस्या तक भी हो, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करके प्रयास यही करते हैं कि आपको कहीं से किसी प्रकार की जो है मन में असुविधा या जो है किसी प्रकार की जो है ऐसा ना लगे कि आप अलग थलग पड़ गए, केवल आपने कोर्स ले लिया है और हमारा उत्तरदायित्व तो ख़त्म हो गया है। तो हम तो असीमित उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर जो है इस कोर्स को लेके आए हैं। हमारी जो है अनलिमिटेड लायबिलिटी है, जब तक आप परीक्षा दे नहीं लेते हैं और उसके बाद भी हम आपके साथ जुड़े रहते हैं। आज 2016 बैच के बहुत से स्टूडेंट हैं जो नहीं कर पाए थे उस समय अच्छा, वो भी आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं और उसी तरह से हमारे साथ संवाद में। तो संवाद जो है बहुत ज़रूरी है, जो हमारे इस कोर्स का जो है एक हाईलाइट फीचर आप कह सकते हैं कि एक तरफा कोर्स ना देके हम आपके साथ जो है लगातार कम्युनिकेशन में रहते हैं और जो भी आपकी समस्याएं होती हैं उनको हल करने का भरसक प्रयत्न जो है हमारे द्वारा किया जाता है। तो मित्रों, आज लास्ट डेट है। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं, आप थोड़ा सा कंफ्यूज हैं कि आप कौन सी Books पढ़ें, कौन सी Test Series लगाएं, Notes कैसे बनाएं, तो इन सभी समस्याओं का एक समाधान है कि आप हमारे साथ आके जुड़ जाइए और आपको आपका जो 50% एफर्ट है, क्योंकि ऑथेंटिक सोर्सेज इकट्ठा करना, फिर उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें छांटना, एनालिसिस करना कि क्या EXAM के लिए महत्वपूर्ण है क्या नहीं महत्वपूर्ण है, उनसे Notes बनाना, फिर उसका रिवीजन करना, तो कुल मिला के जो है ये जो एक लंबी साल डेढ़ साल वाली प्रक्रिया है उसको हमने जो है समेट दिया। इसीलिए तो हम कहते हैं कि अगर आप अभी से जुड़ते हैं तब तो आप आराम से हमारा ये कोर्स जो है छः साढ़े छः महीने में कवर कर लेंगे। उसके बाद अगर आप जुड़ेंगे तब भी ऑप्शंस आपके पास रहेंगे, लेकिन आप जो है जिस विश्वास के साथ जुड़ेंगे हो सकता है उस विश्वास के साथ आप जो है कोर्स को यूटिलाइज ना कर पाएँ। यानी मान लीजिए डेढ़ सौ दो सौ लेक्चर्स हैं तो उस समय जो लास्ट मोमेंट में जुड़ेगा क्या होगा, वो उसको नहीं कवर कर पाएगा। अभी क्या है, अभी छः महीने के समय में इस कोर्स को बहुत अच्छे से कवर किया जा सकता है। ये हमारा अनुभव भी है और हमारे छात्रों का भी अनुभव है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। इसलिए आप जितनी जल्दी जुड़ेंगे वो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। और आज इसकी हम लोगों ने लास्ट डेट रखी है। आज प्रयास करिए कि शाम तक आप एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि उसके बाद जो है जो हम लोग आपके लिए स्पेशल ऑफ़र लेके आए हैं वो भी समाप्त हो जाएगा। और अगर आपने मन बना लिया है तो आपको बाद में जो है क्या होगा, नुकसान उठाना पड़ेगा। इसलिए जो है, क्योंकि 10 दिन का पर्याप्त समय आपको दिया गया था जुड़ने के लिए, आज अंतिम तिथि है। आज जो है आप अगर जुड़ना चाहते हैं, किसी वजह से रुके हुए थे तो जुड़ जाइए। कोई आपकी पर्सनल समस्या है तो आप जो है, जो हमारा WhatsApp नंबर है आप देख भी रहे हैं, उस पर आप कॉल करके बात करिए। 10 से 5 आपके सारे कॉल्स का आंसर किया जाता है। और अगर आपकी कोई क्वेरी है जो WhatsApp पे आप पूछ सकते हैं तो WhatsApp पर ही पूछिए और R O A R O फाउंडेशन लिखकर आप भेज दीजिए, आपका जो है कोर्स की पूरी डिटेलिंग उस पर दे दी जाएगी। बाकी हमने ने जितना डिटेल संभव था, जितना डिटेल मतलब आराम से आपको बताया जा सकता था, सब कुछ आपको जो है इस कोर्स के बारे में बता दिया गया है। करंट अफेयर्स के बारे में एक लोग की क्वेरी थी, उसको भी मैं बता देता हूँ। हम स्वयं अपनी करंट अफेयर्स की मैगजीन देते हैं। भले ही मैं आ, सभी के लिए कॉमन आपको बताता हूँ कि क्रॉनिकल ले लीजिए या ये पढ़ लीजिए, लेकिन जो लोग हमारे कोर्स में आते हैं उनको हमारा प्रयास है कि बाहर का मटेरियल पढ़ने की आवश्यकता ही ना पड़े, क्योंकि आपने हमारा कोर्स लिया है उसके बावजूद भी आपको अगर बाहरी स्रोतों पे डिपेंड होना पड़े तो जो है फिर इस कोर्स की सार्थकता पर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। इसलिए हम जो है 75 से 80 पन्ने की मंथली मैगजीन भी देते हैं PDF के माध्यम से, और उसमें पर्याप्त कंटेंट होता है। जो मैं यूपी करंट अफेयर्स पढ़ाता भी हूँ वो भी जो है वहाँ पर जो है इंक्लूड रहता है उसमें।
तो मित्रों, आज जो है, आज हमारा यही विषय था कि हमारे कोर्स के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल सके और आज अंतिम तिथि है, अपना आपने अगर निर्णय ले लिया हो तो अब देर करने की आवश्यकता नहीं है, जल्द से जल्द एडमिशन लीजिए और हमारे साथ जुड़िए। अंत में बस मैं एक बात कहूँगा कि अगर आपको हम लोगों पर विश्वास है और और विश्वास होने की वजह भी है कि हमारे पास प्रमाण भी मौजूद है कि हमारे साथ जुड़ के बहुत लोगों ने जो है सफलता अर्जित की है, तो बस मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जितनी मेहनत आप करेंगे उससे दुगना मेहनत हम लोग करते हैं आपके लिए, चाहे वो प्री का कोर्स हो चाहे मेंस का कोर्स हो। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो हम उससे ज़्यादा मेहनत करते हैं, जिससे कि आपका जो आपका जो प्रयास है, जो आपका जो है इन्वेस्टमेंट है, वो कहीं से व्यर्थ ना जाने पाए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।
तो अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी में ये चाहते हैं कि आपका स्कोर 60 में से 55 प्लस का रहे कम से कम, तो आप हमारी सामान्य हिंदी की ये बुक ले सकते हैं। ये बुक बेसिकली जितनी भी मानक पुस्तकें हिंदी की हैं और मानक शब्दकोश हैं, उनके एक बृहद संकलन के आधार पर तैयार की गई है विश्लेषण के साथ में। इसीलिए 2016 से अब तक जितनी भी परीक्षाएं संपादित हुई हैं समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की, चाहे वो प्रीलिम्स परीक्षा हो चाहे मेंस की परीक्षा हो, तो उसके ऑब्जेक्टिव पेपर में इसमें हमेशा 55 प्लस क्वेश्चंस आए हैं, जो कि अपने आप में एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ये ऑफलाइन भी अवेलेबल है बुक स्टोर्स पर, आप चाहें तो इसको मंगा सकते हैं। अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी इस प्रकार से करना चाहते हैं कि आप इस बार ही इस परीक्षा को क्रैक करके अपना नाम सफल अभ्यर्थियों की सूची में दर्ज कराना चाहते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये सभी हमारे संस्थान के अब तक दो तीन परीक्षाओं में सफल अभ्यर्थियों का विवरण है। तो आप हमारे इस फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं, जो कि एक बेसिकली Video Lectures प्रोग्राम है। इसमें आपको हमारे dicode exam एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से Video Lectures, PDF में Notes और Test Series प्रोवाइड कराया जाता है। और ये कोर्स इस तरह से डिजाइन किया गया है कि सभी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो पूरी तरह से हर प्रकार से कवर हो जाते हैं। आपको किसी भी बाहरी स्रोत से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, क्योंकि सारा कंटेंट यहाँ पर सिस्टमेटिक ढंग से आपको प्रोवाइड किया जाता है और वीडियोस को कई बार प्ले करने की आपको सुविधा दी जाती है। इसी प्रकार टेस्ट भी आप जो है मल्टीपल टाइम्स जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे ये दो WhatsApp नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इन पर R O A R O फाउंडेशन कोर्स आप लिखकर भेज देंगे तो आपको WhatsApp पर ही सारी जानकारी दे दी जाएगी।